Hello and welcome viewers, आईए आज के इस वीडियो में जानते हैं vulnerable का मतलब, उसके pronunciation और साथ ही देखेंगे कि हम vulnerable word का sentence में इस्तमाल कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि vulnerable को हमें pronounce कैसे करना होता है vulnerable के कुछ समानात शब्द याने के synonyms है डिफेंसलेस, निराश्रे, सेंसिटिब, समबेच्शील, अंसेव, असुरक्षित, बीक, कमजोर vulnerable का अर्थ होता है someone who is vulnerable can be easily harmed or hurt जो कमजोर है उसे आसानी से नुकसान पहुचाया जा सकता है तो आई अब हम vulnerable शब्द का sentence में यूज करके देखते हैं Children are the most vulnerable members of society बच्चे समाज के सबसे कमजोर सदस्य है Old people are particularly vulnerable to the flu बूरे लोग विशेश रूप से फ्लू की चपेट में आ जाते हैं These offices are highly vulnerable to a terrorist attack ये कार्याले आतमवादी हमले के लिए अत्यधिक सम्वेच्शी है You must try not to appear vulnerable You must try not to appear vulnerable कोशिश करें कि आप कमजोर ना दिखें तो simple शब्दों में vulnerable का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति किसी परिस्तिती में कमजोर पर जाता है और सुरक्षिव महसूस करता है अत्य सम्वेच्शील व्यक्ति को हम vulnerable कहेंगे अब आपकी बारी नीचे कमेंट में आप vulnerable शब्द से sentence बना कर बताएं तो एंपकी पुर्यक्ति कि अव्यक्ति अन्हें कि अन्हें नीचान विक्ति लूर्ड एंटि जब लेक्तिंग्ति भीक्ति कि यूद्द झारें बताएं है